दोस्तों, क्या इजराइल के प्रधानमंत्री नेतन्याहू का सिक्योरिटी जो है वो कमजोर पड़ता हुआ नजर आ रहा है? जिस इजराइल को लेकर बड़े-बड़े वादे, बड़े-बड़े दावे किए जाते थे कि इजराइल की सिक्योरिटी को कोई भेद नहीं सकता है, इजराइल में परिंदा भी पर नहीं मार सकता है नेतन्याहू के परमिशन के सिवा। अगर वो परमिशन देंगे तभी सब कुछ हो सकता है इजराइल के अंदर, क्योंकि वहां पर हाई लेवल सिक्योरिटी है, वहां सब कुछ हाईटेक लेवल है। लेकिन वो सब कुछ इस युद्ध में फेल्योर होता हुआ नजर आ रहा है। जी हाँ, आप सोच रहे होंगे कि फेल्योर कैसे हो रहा है, जिस इजराइल की तरफ से इतने सारे बड़े-बड़े दावे किए जा रहे थे, कहा जा रहा था कि इजराइल जो है वो एक मिनट में हमास को तबाह कर देगा, फिलिस्तीन को खत्म कर देगा, गाजा पर पूरी तरीके से अपना वर्चस्व जो है वो पालेगा। लेकिन अब धीरे-धीरे इजराइल की हाईटेक सिक्योरिटी जो है वो फुस होती हुई नजर आ रही है, फेल होती हुई नजर आ रही है, क्योंकि जो खबर इस वक्त निकलकर सामने आई है वो ये है कि इजराइल के प्रधानमंत्री को खुद का जान बचाना पड़ रहा है, उनकी जान पर आफत आ चुका है। जिस तरीके से इजराइल के प्रधानमंत्री और अमेरिका के विदेश मंत्री जो है बात कर रहे थे, इजराइल और फिलिस्तीन के मुद्दे पर बहुत गंभीरता से गहन हो रही है, सोच विचार चल रहा है, मीटिंग्स हो रहे हैं। जो बाइडन भी खुद इजराइल पहुंचने वाले हैं, लेकिन उससे पहले आपको ये बता दें दोस्तों, जिस तरीके से इजराइल के प्रधानमंत्री और अमेरिका के विदेश मंत्री जो है वो एक दूसरे से मीटिंग कर रहे थे और इसी बीच मिसाइल की अटैक, जी हाँ, इसी बीच मिसाइल की अटैक इजराइल के अंदर होने लगा और कहा जा रहा है कि अब तक का सबसे बड़ा अटैक था, जिस वजह से सायरन बजने लगा और सायरन बजने की वजह से आ, इजराइल के प्रधानमंत्री को अपना जान बचाकर बंकर में छुपना पड़ा। न्यूज़ 24 की खबर है, मैं आपको न्यूज़ 24 की खबर दिखाना चाहूंगी कि किस तरीके से न्यूज़ 24 जो है इजराइल के प्रधानमंत्री को लेकर खबर चला रहा है कि उनकी जान बचाने की जो है वो लाले पड़ गए हैं और वो कैसे अपनी जान बचाते हुए बंकर में छुप गए हैं। जी हाँ, न्यूज़ 24 लिखता है कि अमेरिका विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन और नेतन्याहू के बीच जो है बातचीत चल रही थी, उनके बीच मीटिंग्स हो रहे थे, तभी बातचीत के दौरान सायरन बजने लगा। सायरन जो पता चल जाता है कि अब अटैक होने वाला है, मिसाइल गिरने वाली है, तो उसके बाद लोग जो है वो सेफ हाउस बना होता है दोस्तों, बंकर जैसा, जिसमें लोगों को सुरक्षित तौर पर पहुंचना होता है और जब वो वहां पर पहुंच जाते हैं तो वो सुरक्षित हैं, उनकी जान को खतरा नहीं होता है। तो कुछ ऐसा ही सायरन इस मीटिंग के बीच बजने लगा और दोनों डर के मारे बंकर में भागते हुए नजर आए।
जी हाँ, दोनों को डर के मारे बंकर में छिपना पड़ा। पांच मिनट तक दोनों बंकर में छिपे रहे। ये न्यूज 24 की खबर है। आगे जी की तरफ से भी खबर जो है दोस्तों वो छापा गया है। जी लिखता है कि जान बचाने के लिए बंकर में छिपे अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन और पीएम नेतन्याहू। इजराइल हमास युद्ध हर गुजरते दिन के साथ और भी खतरनाक होता जा रहा है। इजराइल दौरे पर पहुंचे अमेरिका विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन और पीएम बेंजामिन नेतन्याहू को अपनी जान बचाने के लिए बंकर में जाकर छुपना पड़ गया। एक रॉकेट हमले से बचने के लिए दोनों नेताओं को यह कदम उठाना पड़ा। सोचिए दोस्तों, इजराइल के प्रधानमंत्री भी सुरक्षित नहीं है, तो आम जनता के बारे में आप क्या ही सोच सकते हैं। कल्पना कीजिए कि जो इजराइल खुद को सुपर पावर बताता हुआ नजर आ रहा है और गजा पर जिस तरीके से हमला कर रहा है, उसके प्रधानमंत्री खुद सुरक्षित नहीं है, उन्हें खुद जान बचाकर भागना पड़ रहा है, बंकर में छुपना पड़ रहा है। तो सोचिए कि स्थिति क्या है, कितनी भयावह है, किस स्थिति में वहां के लोग होंगे, इजराइल के भी लोग किस स्थिति में होंगे और फिलिस्तीन के भी लोग किस स्थिति में होंगे, क्योंकि दोनों ही तरफ बर्बादियां ही बर्बादियां देखने को मिल रही है। दोनों ही तरफ जान जा रही है, दोनों ही तरफ निर्दोष मारे जा रहे हैं, जिस वजह से इजराइल के प्रधानमंत्री के खिलाफ इजराइल के ही लोगों को सड़कों पर उतरना पड़ा, मर्डरर बताना पड़ा अपने ही प्रधानमंत्री को। और ये तक कहा जा रहा है कि दुनिया भर में इजराइल के प्रधानमंत्री जो नेतन्याहू हैं, उनकी लोकप्रियता सबसे खराब स्थिति में पहुंच चुकी है। अगर आज इजराइल के अंदर इलेक्शन होता है तो इजराइल के प्रधानमंत्री इस इलेक्शन को हार जाएंगे, ये तक रिपोर्ट सामने आ रही है। लेकिन पता नहीं किस धुन में है, किस गुमान में है, ये किसी को समझ ही नहीं आ रहा है, क्योंकि बार-बार कई देश के प्रधानमंत्री ये अपील कर चुके हैं कि इस युद्ध को विराम लगा देना चाहिए, इस युद्ध को खत्म कर देना चाहिए, लेकिन नेतन्याहू साहब जो है वो ऐसे एक से बढ़कर एक बयान दे रहे हैं जिनके बयान को सुनकर लगता है कि बस इन्होंने किला फतेह कर ली है। लेकिन किला फतेह तो छोड़िए, इनको अपना जान बचाने की जो है वो लाले पड़ रहे हैं, छुपते हुए नजर आ रहे हैं, किस तरीके से भागते हुए नजर आ रहे हैं, बंकर में जाकर छुपना पड़ रहा है। शायद इससे उनको पता चला होगा कि क्या स्थिति है वहां के लोगों की और फिलिस्तीन के भी लोगों की, कि किस हाल में वो अपनी जान बचाने के लिए भागते फिरते हैं। इनको एक बार छुपना पड़ा होगा, क्योंकि आप सोचिए प्रधानमंत्री हैं तो इनके पास कितनी सिक्योरिटी, कितना सुरक्षा और किस हाईटेक लेवल में ये अपने आप को सुरक्षित रखते होंगे। प्रधानमंत्री हैं, हमारे देश के भी प्रधानमंत्री हैं, आपको भी पता होगा कि लाखों करोड़ों का जहाज लेकर उड़ते हैं, कपड़े से लेकर उनकी तमाम चीजों का इतना खास ख्याल रखा जाता है।
तो वो तो इजराइल के प्रधानमंत्री हैं, उनकी भी सिक्योरिटी लेवल तो बहुत हाई होगी। और उस सिक्योरिटी लेवल के बीच में जब खुद का जान बचाकर भागना पड़ता है तो कैसा लगता है, ये शायद उनको समझ में आया होगा। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।